नमस्कार विद्यार्थियों, अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है। एक बार फिर से मैं आपका स्वागत करता हूं SSG gurukul के इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम जो आपके बर्निंग टॉपिक होते हैं, जो आपके प्रश्न पेपर में पूछे जा सकते हैं संभवतः, उन पर हम लोग चर्चा करते हैं और संपूर्ण जानकारी लेते हैं। आपने थंबनेल में देख ही लिया होगा, टाइटल में, वह कौन सा देश है, ऐसा कौन सा देश बन गया है जिसने अपने सभी समस्त देशवासियों का क्या करा दिया है, DNA स्क्रीनिंग कराना शुरू कर दिया है। तो समस्त देशवासियों का DNA स्क्रीनिंग कराना शुरू कर दिया है, तो ये पहल किसने शुरू करी है, तो आप कहेंगे मोनाश विश्वविद्यालय ने। मोनाश विश्वविद्यालय ने लॉन्च किया है DNA स्क्रीनिंग टेस्ट और DNA स्क्रीनिंग किट एक लॉन्च करी है, जिसके तहत सभी देशवासियों का DNA फिंगरप्रिंटिंग कराया जा रहा है। ये DNA स्क्रीनिंग क्या है आपको मैं समझा देता हूं कि जितने भी बीमारियों से गुजर रहा है पूरा विश्व, आप देख ही पा रहे हैं, तो उसके जितने भी नए नए वेरिएंट निकल कर आ रहे हैं, वो हार्ट से संबंध, संबंधित हो या कैंसर से संबंधित हो, वैसे ही जो DNA स्क्रीनिंग कराई जा रही है अपने देशवासियों की ऑस्ट्रेलिया देश के द्वारा, वो संभवतः हार्ट डिसीज और कैंसर डिसीज को लेकर कराई जा रही है। लेकिन लगे हाथ इसमें सभी रोगों का पता लगाया जा चुका है। सभी रोगों का पता लगाने के बाद वहां की जो जनता है कुछ खुश भी है और कुछ बहुत नाराज भी है। कुछ लोग तो सदमे में आ गए हैं, उनको रोग पता चल गया है, जैसे कि किसी की कैंसर की पहली स्टेज थी तो उसको पता चल गया तो वो खुश है कि चलिए दवा हम लोगों को काम आ जाएगी। लेकिन बहुत सारे लोग अपने यहाँ की जानकारी लेकर, अपनी बातों की जानकारी लेकर कि मुझे कौन सा रोग है, उसको देखकर बहुत सरकार देख रही है कि सदमे में लोग आ गए हैं तो उनके लिए ट्रीटमेंट दिया भी जा रहा है, उनको प्रोत्साहित भी किया जा रहा है। तो सही भी है और गलत भी है। अब इसमें बहुत सारे क्वेश्चन उठते हैं आपके सिक्योरिटी को लेकर कि ये तो सिक्योरिटी को खतरा है सर, जब सबका DNA सरकार के पास चला जाएगा और इस सिक्योरिटी अगर कभी ब्रीच हो जाती है तो फिर कितना खतरा हो पाएगा हमारे इस देशवासियों को। तो इन सब का ध्यान रखते हुए ऑस्ट्रेलिया देश ये काम करवा रहा है। अब आपसे क्वेश्चन बनेगा, देखिए दो तीन प्रश्न यहाँ से बन सकते हैं। पहला प्रश्न ये बनेगा कि बताइए वह कौन सा देश है जो अपने समस्त देशवासियों की DNA स्क्रीनिंग करा रहा है, तो आपका आंसर आ जाएगा ऑस्ट्रेलिया। इसके बाद दूसरा प्रश्न यहाँ से बनेगा कि ऑस्ट्रेलिया में कौन सा विश्वविद्यालय ऐसा है जो DNA स्क्रीनिंग करा रहा है समस्त देशवासियों की, तो आप कहेंगे मोनाश यूनिवर्सिटी यानी मोनाश विश्वविद्यालय है। फिर तीसरा प्रश्न आपका DNA से बनेगा कि DNA क्या है, तो मैं आपको DNA की संपूर्ण जानकारी दे देता हूं। इस तीन से चार मिनट के वीडियो में आपको बहुत कारगर साबित होगा। DNA डीऑक्सीराइबोज न्यूक्लिक एसिड है, इसका पूरा नाम डीऑक्सीराइबोज न्यूक्लिक एसिड है। इसका मुख्य कार्य प्रोटीन को संश्लेषण को नियंत्रित करना है। मैं फिर बता रहा हूं, प्रोटीन सिंथेसिस को कंट्रोल करना है, जबकि आरएनए का काम प्रोटीन सिंथेसिस करना है। फिर मैं फिर बता रहा हूं आपको, DNA प्रोटीन संश्लेषण को नियंत्रित करता है और आरएनए प्रोटीन संश्लेषण को करता है या प्रोटीन संश्लेषण करता है। ठीक है, आरएनए आनुवांशिकी में भूमिका नहीं निभाता, जबकि DNA आनुवांशिकी में भूमिका निभाता है। DNA आनुवांशिकी की यानी जेनेटिक्स की सबसे बड़ी इकाई होती है और जेनेटिक्स की सबसे छोटी इकाई आपकी जीन होती है। हालांकि जीन को तीन भागों में बांटा जाता है, सिस्ट्रॉन, म्यूटॉन और रेकॉन। इस पर हम लोग बाद में चर्चा करेंगे। तो आनुवांशिकी की सबसे बड़ी इकाई हो गई DNA और आनुवांशिकी की सबसे छोटी इकाई हो गई आपकी जीन।
डीएनए फिंगरप्रिंटिंग, जब कोई चोर आपके घर पे घुस जाता है तो वो किसी दरवाजे से लड़ जाता है या आप लड़ाई कर लेते हैं उससे तो उसका मुंह नोच लेते हैं, तो आपके उंगलियों में, आपके नाखूनों में उसकी कोई त्वचा आ जाती है और त्वचा आ जाएगी तो उसमें बहुत सारी कोशिकाएं मिल जाएंगी और कोशिकाओं के केंद्रक में होता है डीएनए। डीएनए आपको केंद्रक के अलावा माइटोकॉन्ड्रिया में भी मिल जाएगा। डीएनए आपका किसमें? माइटोकॉन्ड्रिया में भी मिल जाएगा केंद्रक के अलावा। अगला प्रश्न बनता है, डीएनए में आपके चार प्रकार के नाइट्रोजनी बेस होते हैं, नाइट्रोजनी क्षार होते हैं, A G T C, adenine, guanine, thymine और साइटोसिन। डीएनए और आरएनए में मुख्य अंतर यह है कि आरएनए में थाइमिन के स्थान पर यूरेसिल पाया जाता है। याद हो गया? डीएनए आरएनए में मुख्य काम अंतर क्या है कि डीएनए में एजीटीसी है, एडेनिन, ग्वानिन, थाइमिन और साइटोसिन, और जो आरएनए है उसमें एडेनिन, ग्वानिन और थाइमिन के स्थान पर यूरेसिल है, बाकी साइटोसिन भी वहां पर है। ये बात आपको समझ में आ गई। अगला प्रश्न, डीएनए फिंगरप्रिंटिंग का हेडक्वार्टर भारत में हैदराबाद में। डीएनए फिंगरप्रिंटिंग का हेडक्वार्टर कहाँ है बच्चों? तो आप कहेंगे हैदराबाद में। डीएनए का अगर आप आकार देखेंगे तो डीएनए जो है वो एक द्विकुंडली संरचना है, एक कुंडली ये हो गई और एक कुंडली ऐसे करके ये हो गई। तो डीएनए का आकार आपका डबल हेलिकल है, जो कि वॉटसन और क्रिक ने दिया था। वॉटसन और क्रिक ने ही उन्नीस सौ बासठ में डबल हेलिकल मॉडल दिया और उन्नीस सौ बासठ का नोबेल पुरस्कार प्राप्त कर लिया। डीएनए का जो एक्सरे है वो आपका विल्किंस महोदय ने किया था, एमएचएफ विल्किंस महोदय ने किया था। एडेनिन, ग्वानिन, थाइमिन और साइटोसिन जो हैं, एडेनिन किससे जुड़ा रहता है? थाइमिन से। एडेनिन थाइमिन से जुड़ा रहता है दो हाइड्रोजन बॉन्ड के साथ, और जो ग्वानिन है वो साइटोसिन के साथ जुड़ा रहता है तीन हाइड्रोजन बॉन्ड के साथ। तो याद रखिएगा ए और टी के बीच में आपका डबल हाइड्रोजन बॉन्ड है और ग्वानिन और साइटोसिन के बीच में ट्रिपल हाइड्रोजन बॉन्ड है। ये सारी जानकारी मैंने आपको डीएनए के संबंध में दी। तो डीएनए से संबंधित जो जो प्रश्न आते थे वो सब मैंने आपको बता दिए बहुत कम समय में, और इसके बाद मैंने आपको ये अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम का एक महत्वपूर्ण प्रश्न मैंने आपको बता दिया है। अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम में आप देख पाएंगे ये, जैसे मैंने बताया है ना, जैसे आप देख पाएंगे ये वाला पॉइंट, ठीक है। आ, आपको मैं बता देता हूँ मोनाश यूनिवर्सिटी वाली बात जो आप देख पाएंगे डीएनए स्क्रीनिंग वाली, तो ये देखिए इसको मैं थोड़ा सा छोटा कर दूंगा तो फिर आपको दिख जाएगा, और छोटा कर दूंगा, हाँ, तो यह दिख जाएगा। With the help of Australian researchers and uh, clinician, Australian Monash University has launched the world's first preventive DNA screening that enable the early detection and prevention of cancer and heart disease. Okay बच्चों, तो आज के लिए इतना काफ़ी है। चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, है ना। और ऐसी घटनाएं मैं आपको डेली बेसिस पे दो दो तीन तीन बताता रहूंगा जो आपके परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण होगी, ना कि ऐसे ही। नमस्कार।